ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें असलाम अलेकम, आइम डॉक्टर अब्दिल हलेव, मैं कंसल्टन्ट साइकेटरिस्ट हूँ मैं Brightway Clinic, Rival Road, Lahore में प्राक्टिस करता हूँ मैंने साइकेटरी में FCPS किया हूँ है आज ये वीडियो हम मना रहे हैं, डिप्रेशन की उपर पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंट्मेंट बुक करें वो भी पेशेंट फीडबाग देखते हुए लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फाइदा उठाएं और आज ही ओलाडॉक एप डाउनलोड करें ओलाडॉक डॉक्टर का अपॉइंट्मेंट आसानी से वज़ाई है के डिपरेशन बोखाशन बहुत ज़्यादा कामन डिसाडर है और मॉस्त परिवेलिंट है сोसाइटी में और जितनी ज़्यादा कामन है उतनी ज्यदा अन्टीट होती है टीट नहीं होती contempor उत सहीओ तरीके से डील नहीं किया जाता It is a psychiatric disorder और जाहर है कोई और It's not a sign of personal weakness Not a flying character जिस तरह diabetes एक बीमारी है दिल की जिस तरह बीमारी है इसी तरह depression भी एक नफसियाती बीमारी है Depression अमुमन 10 से 20 फीज़ लोग को होता है उसमें लोग female हैं जो woman हैं उनमें दोगुना ज़्यदा depression पाया जाता है Depression की अलामात क्या होते हैं उनके बारे मैं अब आपको बताऊंगा Depression किसी भी इनसान को हो जाए तो उसमें उनका मज़ाज अमुमन अदास रहता है काम करने का दिल नहीं करता सुस्ती रहती है हर वक्त जिस तरह पहले अपने काम काज में वो इंट्रेस्ट लेते थे उनकाम काज में इंट्रेस्ट नहीं लेते खुद रितमादी की कमी आजाती है उनके अंदर और confidence लो हो जाता है लोगों से मिलने जुलने का दिल नहीं करता नीद और भूक में तबदिली आजाती है अगर डिप्रेशन की बीमारी शिदत ज्यादा हो जाए तो खुदकुशी के अपने आपको नुकसान पहुचाने के ख्यालात आते है मस्तक्बिल मायूस नजर आता है माजी की छोटी छोटी बातों के उपर पश्टावा आता है एक सेट अफ सेट अफ सेप्टंस है जिसमें अगर चार से सेप्टम आए तो ज्यादा तर इमकान है कि आपको डिप्रेशन की बीमारी है साइंसी तहकीक के मताबिक डिप्रेशन की एक वज़ज़ तो मौरुसी और मिल का किरदार हो सकता है दूसरी वज़ज़ डिप्रेशन में जो बच्पन में परेशनियां होती है अब बच्पन में जो एडवर्स चाइल्डूड सरकमस्टंस होते है उसकी वज़ज़ से डिप्रेशन हो सकता है तिसरी वज़ा ये है कि दिमाग के अंदर कुछ कीमिय अज़ा होते हैं जिस तरह सिरोटिनन है उसकी लेवल की कमी हो जाती है सिरोटिनन की कमी हो जाती है उसकी जिससे डिप्रेशन हो सकता है और वज़ा यह हो सकती है कि जिस तरह के हालात हैं परेशानियां या किसी का लास हो गया कोई फिनांशल लास आ गया कोई परेशानी आ गया इसकी वज़े से डिप्रेशन हो सकता है कि ये सारे अवामिल मिलके depression कास करते हैं कोई खास वज़ा नहीं है depression की depression का जैसे कि मैंने बताया कि ये psychiatric disorder है किसी जादू या तावीज की असर की जैसे ये नहीं होता ये जहनी नफस्याती बिमारी है जहरे इसका इसका इलाज मौजूद है जो हम decide करते हैं on the basis of the severity of depression depression की severity कि कितनी है तो उसे साब से हम treatment opt करते हैं इसमें treatment में हम anti-depression देते हैं anti-depression के इलावा psychotherapy करते हैं CBT, cognitive behavior therapy, interpersonal psychotherapy तो इलाज इसका लंबा चलता है, course होता है अगर एक दफा डेप्रेशिव एपिसोड आया हुआ है तो 6-9 मेने का इलाज का दोरानया होता है अगर 2-2-2-2-2-2-2 दफा डेप्रेशिव एपिसोड आया हैं तो उसका दोरानया 2 साल तक हो जाता है एक दफा अगर दवाईयां start हो जाएं तो शुरू में जो एंटिडिप्रिसन दवाईयां हैं वो रैस्टलेस्नेस एंग्जाइटी कीरेट करती है लेकिन इसकी वज़े से हम उनको लो डोज में स्टार्ट करते हैं और आएस्ट आएस्टा बिल्ड करते हैं एक दफा दवाई स्टार्ट हो जाए तो डाक्टर के हिदायत के मताबिक दवाई चलानी है इसके डाक्टर के हिदायत के बगएर आपने दवाई कम नहीं करनी अगर दवाई कम भी करनी है तो आएस्ट आएस्टा हम करते हैं डाक्टर के हिदायत के साब से और दवाई के कहते हैं, meditation exercise बताते हैं, अपने जो regular activities हैं, उनको maintain करने का कहते हैं, उनकी जो sleep disturb होती है, sleep को ensure करते हैं कि ठीक sleep दे लें और साथ में खाने पीने की जो चीजें हैं वो ठीक लें और साथ में family को भी बहुत ज़्यदा family का रूल होता है, depression की cause में भी और depression के में अगर family supportive है, family इस चीज़ को समझ रही है, कि बीमारी है, तो बहुत ज़्यदा support भी करती है, अगर supportive हो family और critical नहो, hostile नहो तो ज़्यदा जिनकानात होते हैं कि depression की बीमारी के लाज सक्सेस्फुली जल्दी हो जाए, अगर family फर्ज करें, इस चीज़ को नहीं समझ रही, और hostile attitude है, critical attitude है, मरीज की तरफ, तो बीमारी और खराब हो सकती है, depression के बारे में कुछ myths हैं, वो मैं बताना चाहता हूं कि लोग समझते हैं कि depression is a personal weakness, और a philion character, कमजोरी की निशानी है, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, ये किसी को भी हो सकती है, बीमारी मुझे भी हो सकती है, आप लोग को भी हो सकती है, क्योंकि इस a chemical imbalance, chemical imbalance अगर हो जाए, तो क I don't think that it's a personal weakness, और ये होता है कि लोग दवाईया लेना पसंद नहीं करते हैं, मेडिसिकेशन लेना पसंद नहीं करते हैं, इसकी क्या वज़ा है, वो समझते हैं कि एडिक्टिव हैं, ये बाद जहन में रख लें कि anti-depression जो दवाईया होती हैं, वो अडिक्टिव नहीं होती लंबे अर्सी तक हम दे सकते हैं, और साथ में ये इलाज लोग छोड़ देते हैं, छोड़ना नहीं है, अगर एक दफ़ा फर्ज करें depression की बीमारी हो गई, तो दुबारा depression के इमकानात बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, ये नहीं है कि एक दफ़ा इलाज हो गए कि दुबार डेप्रेसिव एपिसोड नहीं आ सकता, एक दफ़ा अगर हो जाए डेप्रेसिव एपिसोड तो दूसरी दफ़ा उसके इमकानात ज़्यादा होते हैं, और इसको कैसे बचा जा सकता है, एक तो अपना lifestyle सही maintain किया जाए, सही physical exercise regular किया जाए, अपने social support को सही maintain किया जाए, और लोग की high expectations होती है, वो fulfill नहीं होती ही, लोग depressed होना शुरू हो जाते हैं, या कुछ लोग highly professional होते हैं, एक चीज के उपर focus करते हैं, life में उनके balance नहीं होता, उसकी वज़ाए से दुबारा उनको depression की बिमारी हो सकती है, तो इसलिए मैं ये मशुरा दूँगा कि depression से बचने के लिए एक तो life में balance लेके हैं, दूसरे अपनी सारी जो life की चीजें हैं, सही तरीके से maintain करें, एक सही तरीके से physical exercise, इबादत, meditation, लोगों से मिलना जुलना, हर चीज का balance रखें, तो ज़्यदा इमकानात हैं कि depression की बिमारी आपको नहीं होगी, बहुत शुक्रिया. साथ.